बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ Kashmiri style mooli ki sabzi की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही आसान और बहुत ही जल्दी ये तैयार होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले mooli ki sabzi के लिए यहाँ पर मैंने एक केजी मूली ली है, जिसे हम कद्दूकस करेंगे और सारी मूली ऐसे ही हमने ग्रेट करके रख दी है। अब मैंने इनमें नमक शामिल किया है। नमक से क्या होगा, इसका जो पानी है वो सारा निकल आएगा। और एक मलमल के कपड़े में डाल के इन्हें हम अच्छी तरह से निचोड़ेंगे। ये देखिए, ये पानी जो है हम डिस्कार्ड करेंगे और जो मूली है इसे हम साइड में रखेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक बर्तन लिया है जिसमें मैं थ्री टेबलस्पून तेल डालूँगी। तेल जो है हल्का सा गर्म हुआ है। अब मैं इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डाल रही हूँ। इसी के साथ यहाँ पर मेरे पास गार्लिक है कूटा हुआ टू टेबलस्पून यानी रोहन। अब हम इसे हल्का सा भूनेंगे। ये देखिए गार्लिक जो है भुन चुका है। अब मैं इसमें चार से पाँच हरी मिर्च शामिल करूँगी और दो लौंग, एक बड़ी इलायची। अब इसमें हम मूली शामिल करेंगे। के साथ इसमें मैं वन टीस्पून हल्दी शामिल करूँगी और बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे। हमने इसे अच्छी तरह से फ्राई किया है और अब मैं गैस की फ्लेम को मीडियम हाई हीट पे रखूँगी और अब मैं इसमें one tablespoon Kashmiri red chilli powder शामिल करूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल करें और इसे हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब मैं इसमें आधा कप पानी शामिल करूँगी। ये मीडियम हाई हीट पे हम पकाएंगे जब तक तेल ऊपर ना आ जाए। बहुत ही जल्दी ये बनती है ये सब्ज़ी। ये देखिए तेल जो है ऊपर आ चुका है और अब मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ करूँगी और mooli ki sabzi को हम सर्व करेंगे। इसे हम राइस के साथ, चपाती, नान के साथ भी सर्व कर सकते हैं या आप इसे नाश्ते में भी ले सकते हैं पराठों के साथ। बहुत ही टेस्टी ये बनती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching Kashmiri Zaika.